Hello, good morning to all class seventh. जो बच्चे हिंदी पढ़ते हैं, हम आपको एक पाठ पढ़ा रहे थे आत्मविश्वास के बारे में। भाग एक हम हमने आपको समाप्त कर दिया। आज हम आपको पढ़ाएँगे आत्मविश्वास पाठ तेरह भाग दो, और पेज नंबर है 98। तो यहाँ से आप देख सकते हो, थोड़ा छूट गया था यहाँ से। हाँ, यही खौफ उन्हें डर जो है आत्मविश्वासहीन कर दिया। मनुष्य को अपने पर विश्वास ना हो तो वो सब कुछ हार जाता है। कृष्ण ने महाभारत में सर्वोत्तम काम यही किया कि पांडवों को उन्होंने आत्मविश्वास से भर दिया। वो अपने कार्य को महत्व को समझते रहे, तभी तो पूरे आत्मविश्वास के साथ उन्होंने अर्जुन से कहा था, परेशान मत हो, युद्ध कर, तो निश्चित रूप से युद्ध में अपने शत्रुओं पर विजय पाएगा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस जब आईसीएस की परीक्षा में बैठे तो अंग्रेजी परीक्षक ने, अंग्रेजी पढ़ाने वाला जो उनका एग्जामिनर था, पूरी तेजी से घूमते हुए बिजली के पंखे की ओर इशारा कर उनसे पूछा, क्या इसकी पंखुड़ियां गिनी जा सकती है? सुभाष बाबू ने झट से पंखा बंद कर दिया और बोले, जी हाँ, सुगमता के साथ, आसानी के साथ इनकी पंखुड़ियां गिनी जा सकती है। प्रशिक्षक प्रसन्न हो गया, खुश हो गया, पर उसने उन्हें एक बार और कसौटी पर कसा, एक बार फिर परीक्षा ली। उसने अपनी अंगूठी उनके सामने रखकर पूछा, क्या इसमें से सुभाष चंद्र बोस पास हो सकता है? सुभाष बाबू ने अपने, अब इधर आ जाओ, नाम का विजिटिंग कार्ड मोड़कर उसमें से पास करते हुए कहा, जी, इस तरह से पास हो सकता है। यह है अटूट आत्मविश्वास, अपने ऊपर भरोसा रखना। इसके अभाव में यदि वो घबरा जाते और गलत जवाब देते तो परीक्षा में वो असफल हो जाते, फेल हो जाते। दूसरी, हमारी क्षमता पर विश्वास करें और हमारी सफलता को निश्चित माने। इसके लिए आवश्यक शर्त यही है कि हमारा अपनी क्षमता और सफलता में अखंड विश्वास हो, हमें अपने ऊपर बिल्कुल भरोसा होना चाहिए। हमारे भीतर जो भी चीज़ पैदा हुई है, भय, डर, शंका, कोई भी डाउट, ठीक है, और अधैर्य, ऐसे डायनामाइट हैं, ऐसे बुराइयां हैं जो हमारे प्रति दूसरों के विश्वास को खंडित कर देते हैं। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर आगे कहते हैं इस पाठ में, हमारे विद्यालय में जो नगर से दूर जंगल में था, चौदह वर्ष का एक बालक अपने घर से अकेला पढ़ने आया करता था। प्रभाकर जी कह रहे हैं उस समय की बात है। कुछ महीने बाद उसका दूसरा बालक भी उसके साथ आने लगा। वो दूसरा बालक बहुत डरपोक था। वो भूतों और चोरों की कहानियां उसे सुनाता सुनाता था। इसका प्रभाव पड़ा कि वो पहला बालक भी डरपोक हो गया, उसे भी उस बात में खौफ हो गया, डरने लगा। और वो दोनों मेरी प्रतीक्षा करते रहे कि मैं चलूं तो वो भी मेरे साथ चले। सूत्र ये बन, बनता है, इसका अर्थ ये निकलता है कि हतोत्साहियों, परेशानियों, निराशा, निराशावादियों, डरपोकों और सदा असफलता का ही मरसिया पड़ने वालों से संपर्क से दूर रहे। इन चीज़ों से हमें दूर रहना चाहिए। जो लोग असफल हैं, जो निराशा है। नीति का वचन है, सही अर्थ में ये मान, मानना चाहिए मनुष्य को कि जहाँ अपने अपने कुल की और और अपने देश की निंदा हो तो उसका मुँह तोड़कर उसका उत्तर देना संभव न हो तो वहाँ से हमें उठकर चले जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसमें आत्मगौरव और आत्मविश्वास की भावना खंडित होने का भय, किसी भी प्रकार का कोई डर नहीं रहता है। अनुभव वाणी ये कहती है, मनुष्य के जीवन के लिए इससे अच्छी और कोई बात नहीं हो सकती कि वो सदा मानता, अनुभव करता रहे और मेरे लिए सब कुछ अच्छा ही होगा। जो भी कार्य मैं हाथ में लूँगा, मुझे उसमें सफलता अवश्य मिलेगी। ऐसा मनुष्य को मानना चाहिए। बहुत से मनुष्य ये सोचकर कि हमें कभी सफलता नहीं मिलेगी, देव हमारे विपरीत हैं, ईश्वर हमारे खिलाफ है, अपनी सफलता को अपने ही हाथों से पीछे धकेल देते हैं। उनका मानसिक जो भाव है, उनका जो दिमागी जो फीलिंग्स है, जो एहसास है, सफलता और विजय के अनुकूल बनता नहीं। तो सफलता और विजय कहाँ मिलेगी? यदि हमारा मन शंका और निराशा से भरा है तो हमारे कामों का परिणाम, हमारे कार्यों का जो नतीजा है, जो निष्कर्ष है, जो उसका रिजल्ट है, वो भी निराशाजनक ही होगा। क्योंकि सफलता की विजय की उन्नति की कुंजी तो अविचल श्रद्धा ही है। क्या मैं अभागा हूँ? क्या मैं भगवान हूँ? ये तमाम बातें मनुष्य के मन में नहीं आनी चाहिए। इन प्रश्नों का सही उत्तर जानने के लिए किसी ज्योतिषी से पूछने की आवश्यकता नहीं है, पंडितों से जानने की कोई जरूरत नहीं है। इसके लिए तो आप अपने ही से ही पूछिए। आप अपने को अभागा अनुभव करते हैं या भाग्यवान? अभागा अनुभव करते हैं तो कोई आपको भाग्यवान नहीं बना सकता। भाग्यवान अनुभव करते हैं तो आपको कोई अभागा नहीं बना सकता। अपने मन को सफलता, विजय, सौभाग्य और श्रेष्ठता के विचारों और भावनाओं से सदा भरपूर रखिए और सफलता, विजय, सौभाग्य और श्रेष्ठता की ओर आगे चलते रहिए। तो ये था पार्ट तेरह आत्मविश्वास का भाग दो और इसी पार्ट का हम भाग तीन आपको कल पढ़ाएँगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।